आप सब्सक्राइब नेकर पीर हाजिरूं बहुत इंट्रेस्टिंग सा फैक्ट आप सब के सामने जी हाँ यह आपने सुना है बिना नील के इमारत खड़ी हो सकती है जी हाँ आज उसी इमारत के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ उस इमारत का नाम और जगें पहले बताते थी हूँ वो है राजस्तान के कापिटल जैपूर शेहर यानि की गुलावी नगरी में स्थे पालेस आउफ ब्रीज या पैलेस आउफ विंड के बारे में आपने सुना हो जी हाँ सबसे पहले बात कर लेते हैं इसको बनाया किसने है इसको बनाया है सवाई प्रताप सिंग ने राइंट सन आउफ सवाई जैसिंग 1799 AD में जी हाँ और ये पूरी इमारत जो है वो बिना नीव के खड़ी है सिर्फ इसके आठ इंच की मोटी वाल की सहारी इसका कोई इंट्रेंस नहीं है जी हाँ इसका इंट्रेंस भी नहीं है इसका इंट्रेंस आपको मिलेगा सिटी पैलेस के अंदर से इसके अंदर 953 विंडोस है जो बहुत ही सुन्दर है इसके अंदर एक ग्रिल है जिसको बोला जाता है अकाश पाताल जाली इसको बाहर का आदमी नही देख सकता है यह क्यों बनाया गया था इसके पीछे का इंट्रस्टिंग फैक्ट भी मैं आपको बताती हूं दरहसल पहले के जमाने में पर्दा सिस्टम हुआ करता था और रॉयल लीडीज बाहर नहीं निकल सकती थी तो कोई की स्पेशल ओकेजन आपको बाहर देखना हो जिसकी खिर्कियों से जहां कर रॉयल लेडीज और उनकी दासी बाहर का नजारा देख सेव क्राउन की तरह आपको आध्य से दिखाई देगा वह इसलिए दिखाई देगा क्योंकि जो सावाई प्रताप सिंग थे वह लौड सवाइश नहां में विशवास रखते थे और उनकी क्राउन से ही वह स्ट्रक्चर लिया गया है इसलिए उसका क्राउन का है यह रहने के लिए नहीं है और यह शिर्व रॉयल लेडीज और दासी के बाहर का व्यू बहुत देखने के लिए एक और रह समय बात में आपको ब only ramp है जो वाप करके आप उपर भी जा सकते हैं और नीचे भी आ सकते हैं तो कैसा लगा आपको ये पांच मंजिला इमारत हवा महल का interesting सा fact अगर वीडियो पसंद आए do it the like button and subscribe to my channel for more interesting videos thank you take care and bye